Hello guys, welcome to my YouTube channel. मैं एडवोकेट दिनेश संधू आपका स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों एक बार फिर से आज हम डिस्कस करेंगे एचपी लैंड लॉज की टर्मिनोलॉजीज़ को। आज हम चार वर्ड को डिस्कस करेंगे, बहिस्सा बराबर, कानूनी सेटलमेंट, खुद काश्त और मिन। मुझे बहुत सारी रिक्वेस्ट आई थी इस वीडियो सीरीज़ को स्टार्ट करने की दोबारा से, ताकि जो लैंड लॉज की टर्मिनोलॉजीज बच गई हैं उनको मैं डिस्कस करूं। और मेरा मेन मकसद भी इन वीडियोस को लाने का यही है कि जो कॉमन मैन है उसको भी हर वर्ड का मीनिंग पता हो, क्योंकि ज़्यादातर दिक्कत आपको आती है ज़मीन के मामलों में। जब आप अपनी जमाबंदी को निकालते हैं तो वहाँ पर ऐसे वर्ड लिखे होते हैं जिनका मीनिंग आपको पता नहीं होता है। आपको किसी जानकार के पास जाना होता है और उससे पूछना पड़ता है कि इसका मीनिंग क्या है। तो मेरा मेन मकसद भी इन वीडियोस को लाने का यही है कि आपको किसी के पास जाना ना पड़े, आप खुद उन वर्ड का मीनिंग समझें, आपको खुद पर्चा पढ़ने आना चाहिए। वो मैं आपको बताऊंगा आने वाले वीडियोस के अंदर कि जमाबंदी कैसे पढ़नी है, हर वर्ड का मीनिंग वहाँ पे क्या होता है। तो आज हम इन टर्मिनोलॉजीज को डिस्कस करेंगे, आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहली टर्मिनोलॉजी हमारे पास आती है बहिस्सा बराबर। इसके वर्ड से आप समझ गए होंगे, इसका मतलब होता है इक्वल डिवीज़न, यानी कि एक बराबर डिवीज़न, एक बराबर भाग करना किसी भी ज़मीन का, तो उसको हम बोलते हैं बहिस्सा बराबर। दूसरा है खुद काश्त। खुद काश्त भी एक सिंपल सा इसका मीनिंग है cultivated by the owner himself, मतलब कि कोई भी लैंड है, क्योंकि ज़्यादातर वर्ड आपको यह जमाबंदी के अंदर देखने को मिलते हैं। जब आप अपनी ज़मीन का पर्चा निकालते हैं तो वहाँ पे ये वर्ड देखने को मिलते हैं, खुद काश्त हो गया, काश्तकार हो गया, अहवाल हो गए, तो ये वर्ड वहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं। और खुद काश्त का मतलब होता है कोई भी लैंड है उसका ओनर ही उस लैंड को बोता है, उस लैंड को कल्टीवेट करता है, उसको हम बोलते हैं खुद काश्त। तीसरा वर्ड यहाँ पे आता है मिन, और मिन के बारे में मुझे बहुत सारी रिक्वेस्ट आई थी, इसका मीनिंग आप समझाओ। मिन का सिंपल सा मीनिंग होता है पार्ट या फिर पोर्शन, एक हिस्सा। क्योंकि जब आप जमाबंदी निकालते हैं वहाँ पे या तो आपका खाता नंबर या फिर जो आपका खतौनी नंबर होता है उसमें मिन शब्द का बड़ा इस्तेमाल होता है। वहाँ पे अगर कोई पार्ट में है तो वहाँ पे मिन लगता है नंबर के साथ। जैसे एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, मान लो आपकी जमाबंदी का साल है दो हज़ार सत्रह अठारह और वहाँ पे आपका जो खाता नंबर है वो है अड़तालीस मिन। तो यहाँ पे ये मिन शब्द यूज़ होता है, यानी कि ये वर्ड यहाँ पे यूज़ होता है। इसका मतलब ये होता है कि आपके पास उसका कुछ हिस्सा है, ये इसका मतलब होता है। और लास्ट जो हमारे पास टर्मिनोलॉजी आज की वीडियो की है वो है कानूनी सेटलमेंट, यानी कि रेगुलर सेटलमेंट।
ये सेटलमेंट वहाँ पे ली जाती है जहाँ पे कोई भी प्रीवियस रिकॉर्ड एग्जिस्ट नहीं होता है, मतलब कि गवर्नमेंट के पास प्रीवियस रिकॉर्ड नहीं होता है। इस सेटलमेंट के थ्रू एक कंप्लीट मेजरमेंट की जाती है लैंड की with the help of survey equipment, और वहाँ पे new record of right prepare होता है। ये इसका मतलब होता है, मतलब कि जहाँ पे आपके पास कोई भी प्रीवियस रिकॉर्ड नहीं है, आपको शुरू से मेजरमेंट करनी है लैंड की। जो आपके सर्वे इक्विपमेंट्स होते हैं, जो वहाँ पे मशीनरी यूज़ होते हैं, आपको उनके इस्तेमाल से वहाँ पे रिकॉर्ड ऑफ राइट प्रिपेयर करना है पहली बार। ये इसका मतलब होता है। तो ये चार हमने वर्ड आज डिस्कस किए इस वीडियो के अंदर। बाकी अगर आप किसी और वर्ड का मीनिंग जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं उस वर्ड के ऊपर वीडियो बना दूंगा। तो यही था इस वीडियो के अंदर। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। कोई क्वेश्चन इंक्वायरी है आप तब भी कमेंट कर सकते हैं। अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए। Thank you and thanks for watching.